हेलो फ्रेंड्स, आज हम अकाउंटिंग एंट्रीज में फर्दर एंट्रीज सीखेंगे। पहले दी हुई है on 20 July 2013 received a cheque for rupees 12,500 from mister Shah. यहाँ पे बताया गया है कि मिस्टर शाह से 20 जुलाई 2013 को चेक रिसीव हुआ है। तो यहाँ पे हम ट्रांजैक्शन करेंगे। जब हमारे पास चेक रिसीव होता है यानी कि कैश हमारे पास आती है, यानी बैंक थ्रू कैश आती है, तो बैंक अकाउंट को हम डेबिट साइड में मेंशन करते हैं। टू यानी जिस पार्टी ने हमें पेमेंट किया है तो हम उसे क्रेडिट साइड में मेंशन करते हैं। मिस्टर शाह से हमें अमाउंट रिसीव हुई है तो मिस्टर शाह को हम क्रेडिट साइड में मेंशन करेंगे, तो हमारी ट्रांजैक्शन बन जाती है। बैंक अकाउंट जो हम as per personal rule receiver account debit यानी बैंक अकाउंट से हमें पेमेंट हो रहा है तो बैंक अकाउंट डेबिट 12,500 to mister Shah 12,500। इस तरह से हमारी ट्रांजैक्शन पास आउट होती है, आप देख सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट ट्रांजैक्शन है हमारी on 25 July 2013 provide 1500 depreciation on machinery costing rupees 2,02,500। यहाँ पे आपको बताया गया है कि जो हमने मशीनरी परचेज़ की थी वर्थ रुपीज़ 2,02,500, उस पर हमने 15% डेप्रिसिएशन यानी हमने आगे के tutorial में पढ़ा था डेप्रिसिएशन यानी गिसावट होती है। अगर हम फिक्स्ड एसेट्स ले रहे हैं तो हमें उस पर कुछ प्रतिशत गिसावट गिननी रहती है। तो यहाँ पे हमने मशीनरी पे 15% गिसावट गिनी है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो डेप्रिसिएशन हमारा वन टाइप ऑफ एक्सपेंस हो जाता है। तो डेप्रिसिएशन अकाउंट को हमने डेबिट साइड मेंशन किया है, आप देख सकते हो हमने उसको डेबिट साइड मेंशन किया है। और किस पे गिसावट गिना है हमने, मशीनरी पे, तो मशीनरी को हमने यहाँ पे क्रेडिट साइड में मेंशन किया है। मशीनरी अकाउंट को क्रेडिट साइड में रखा है हमने यहाँ पे, आप देख सकते हो। अभी हमें 15% डेप्रिसिएशन लेना रहता है, तो डेप्रिसिएशन हमें जो कॉस्टिंग होती है मशीनरी की उसके ऊपर लेना रहता है। तो यहाँ पे हमारी मशीनरी की कॉस्टिंग दी हुई है 2,02,500, उस पर 15% डेप्रिसिएशन यानी होता है 30,375। यानी हमारा डेप्रिसिएशन कैलकुलेट 15% 30,375। तो डेप्रिसिएशन अकाउंट डेबिट 30,375 तो मशीनरी अकाउंट 30,375। नेक्स्ट है on 27 July 2013 interest received rupees 1,000 in cash.
हमने यहाँ पे इंटरेस्ट रिसीव किया है, यानी इंटरेस्ट रिसीव करना हमारा वन टाइप ऑफ इनकम हो जाता है। तो as per nominal account expense and loss account debit होता है to income and gain account, यानी कि profit and gain account credit होता है। तो हमने इंटरेस्ट रिसीव किया है यानी वो हमारा वन टाइप ऑफ प्रॉफिट हो गया, तो हमने उसको क्रेडिट साइड में रखा है। और इंटरेस्ट रिसीव कैश में किया है तो हमने कैश को डेबिट साइड रखा है और इंटरेस्ट रिसीव को क्रेडिट साइड रखा है। जो अमाउंट हमें टोटल मिली है 1000। तो हमारी ट्रांजैक्शन बन जाती है cash account debit 1000 to interest receive account 1000। इस तरह से हम ट्रांजैक्शन बना सकते हैं। नेक्स्ट हमारी एंट्री है on 28 July 2013 paid wages and salary ₹10,000 in cash. यहाँ पे आपको बताया गया है कि वेजेस और सैलरी 10,000 रुपये की हमने कैश में पेमेंट की है, यानी कि वेजेस और सैलरी हमारा वन टाइप ऑफ एक्सपेंस हो जाता है। तो as per nominal rule expenses and loss account debit होता है, तो हम यहाँ पर वेजेस एंड सैलरी को डेबिट साइड में मेंशन करेंगे। आप देख सकते हो हमने वेजेस एंड सैलरी अकाउंट को डेबिट साइड में मेंशन किया है। उसके बाद हमने कैश में पेमेंट किया है, तो यहाँ पे हमने लिखा हुआ है कि टू कैश, यानी कि कैश थ्रू हमने वेजेस एंड सैलरी को पे किया है। तो wages and salary account debit 10,000 to cash account 10,000। इस तरह से हम ट्रांजैक्शन पास आउट करेंगे। Thank you.